हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मैं नबील iOS 17.5 का फाइनल स्टेबल वर्जन एप्पल ने कर दिया रिलीज। इस अपडेट में क्या कुछ खास है, क्या कुछ नया है, सारी डिटेल्स जो है एक एक आपको मैं बताने वाला हूँ। ये काफी टाइम से इसका बेटा वर्जन भी मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ और काफी अच्छे तरीके से ये चल भी रहा है। तो इसके अंदर क्या कुछ नया है वो एक एक करके हम करेंगे चेकआउट। सबसे पहले बात करते हैं अपडेट की साइज की, तो वन पॉइंट जीरो फाइव जीबी का अपडेट है, बहुत बड़ा भी अपडेट नहीं है और एकदम छोटा भी अपडेट नहीं है, नॉर्मल साइज का अपडेट है। अगर आप मैक या फिर विंडोज से अपडेट करेंगे तो छह सात जीबी का अपडेट आपको देखने मिल जाएगा। अगर आप बेटा से भी स्टेबल पे आएंगे तब भी आपको इतना बड़ा अपडेट देखने मिल जाएगा। इसमें इस अपडेट को करने से पहले 17.4.1 पे मेरा iPhone 15 प्रो मैक्स चल रहा था, जो कि आप लोगों का भी सभी डिवाइसेस जो है मोस्ट प्रॉब्ली इसी पे चल रहे होंगे। स्टेबल वर्जन में बहुत कम लोग हैं जो बेटा वर्जन चलाते हैं, तो बेटा वर्जन वालों के लिए वीडियो बनाते रहता हूँ। एनीवेज, यहाँ पे अपडेट से पहले का जो अवेलेबल फ्री स्पेस था वो था seven fifty six point seven GB का, और अपडेट से पहले का modem फर्मवेयर था one dot five five dot zero four. Update करने के बाद 17.5 iOS version हमको देखने मिल रहा है, लेकिन अवेलेबल फ्री स्पेस देखेंगे तो यहाँ पे काफी ज्यादा घट चुकी है, five hundred sixty two point eight seven GB बची है। अब यहाँ पे डेढ़ सौ जीबी से ज्यादा जो है अवेलेबल फ्री स्पेस मेरे iPhone में घट गई है, तो बहुत बड़ी शॉकिंग न्यूज थी मेरे लिए। तो ये अपडेट बहुत सारी चीजों में अच्छा निकल के आ रहा था बेटा वर्जन के अंदर, लेकिन मैंने कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतना ज्यादा जो है अवेलेबल फ्री स्पेस घट जाएगा मेरे फोन में। सेवन फिफ्टी जीबी कहाँ और फाइव सिक्सटी टू जीबी कहाँ। एनीवेज, यहाँ पे इस अपडेट के अंदर नया आपको build number देखने मिलेगा ट्वेंटी वन एफ सेवेंटी नाइन। ये वो लोगों के लिए बता रहा हूँ जो लोग बेटा से स्टेबल पे आ रहे हैं, तो उनको वहां पे आरसी वर्जन मिला था, उसका भी सेम आपको build number देखने मिलेगा। और modem फर्मवेयर भी इस वाले अपडेट के अंदर आपको नया देखने मिलेगा, जो कि है one dot six zero dot zero two. Guys, video में अभी आपको मैं इस अपडेट के बारे में आगे बताने के पहले एक कार्ड के बारे में बताना चाहता हूं, जिसको यूज करके आप आईफोन्स के ऊपर अगर आप उनको फ्लिपकार्ट से लेते हो तो बेस्ट डिस्काउंट्स हासिल कर सकते हैं। यह है Axis Flipkart Credit Card. इसको अगर आप अप्लाई करते हो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से, तो आपको फाइव हंड्रेड रुपीज का welcome voucher मिलता है, फिफ्टी परसेंट इंस्टेंट डिस्काउंट मिलता है on your first order on Swiggy, five percent unlimited cashback मिलता है ऑन फ्लिपकार्ट शॉपिंग, कुछ भी खरीदो फाइव परसेंट आपको कैशबैक मिलते रहेगा। और स्विगी, उबर, पीवीआर, क्लियर ट्रिप जैसे वेबसाइट्स के ऊपर आपको फोर परसेंट का कैशबैक मिलेगा और एक परसेंट कैशबैक मिलेगा ऑन ऑल अदर स्पेंड। चार कॉम्प्लीमेंट्री एयरपोर्ट लाउंज विजिट्स मिलेंगे इन इंडिया। और यहाँ पे स्क्रीनशॉट पे भी आप देख सकते हैं कि Axis Flipkart Credit Card का इस्तेमाल जब आप करेंगे कोई iPhone लेने के लिए, जैसे हमने फ्लिपकार्ट पे iPhone 14 के लिए इसको अप्लाई किया तो fifty two thousand four hundred and sixty seven rupees का iPhone 14 हमको फिफ्टी थाउजेंड एंड फोर्टीन रुपीज में पड़ा। तो देर मत कीजिए, अगर आप फ्लिपकार्ट से फोन वगैरह खरीदते हो तो, या फिर स्पेशली iPhone खरीदते हो तो इस कार्ड के लिए अभी अप्लाई कर लेना। डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा और पहले कमेंट में पिंड है। iOS 17.5 में क्या कुछ नया है, खास है, आपके काम की क्या चीज है, काम की क्या चीज नहीं है, वो सारी डिटेल्स आप फटाफट से आपको मैं दे देता हूँ। इस अपडेट के अंदर वो चीजें जो आपके कुछ काम नहीं आने वाली, सबसे पहले वो बताता हूँ। अगर आप यूएस वगैरह में रहते हो, एप्पल न्यूज प्लस आपका iPhone सपोर्ट करता है, तो उस एप्लीकेशन के अंदर अब आपको गेम्स भी देखने मिलेंगे और न्यूज के साथ साथ जो है पजल्स वगैरह भी आप उसके ऊपर खेल सकते हो। और इससे रिलेटेड कुछ नई सेटिंग्स भी आई है, तो ये आपके लिए वहां पे एक नई चीज देखने मिलेगी आपको। और गेम सेंटर के अंदर भी एप्पल न्यूज प्लस के लिए आपको सेटिंग और टॉगल्स जो है वो देखने मिल जाएंगे। इक्वाडोर में अगर आप हो तो आपके कंट्री के अंदर एप्पल पे जो है अब सपोर्ट करेगा, तो ये चीज वहाँ के लोगों के लिए अच्छी है। और अब यहाँ पे यूरोपियन यूनियन वालों के लिए मैं बता देता हूँ जिनको सबसे ज्यादा अच्छी चीजें मिल रही है जो कि साइड लोडिंग है। तो साइड लोडिंग अब वो जो है ऐप स्टोर्स के अलावा, मतलब थर्ड पार्टी ऐप स्टोर्स के अलावा डायरेक्टली वेबसाइट से भी लोग कर पाएंगे। डेवलपर जो है अपने वेबसाइट पे ही एप्लीकेशन का लिंक दे सकते हैं जहां से लोग अपने iPhone पे डाउनलोड इंस्टॉल कर सकते हैं उन एप्लीकेशंस को। और सिमिलरली आपको ऐप इंस्टॉल पॉपअप्स भी जो है उसके अंदर देखने मिल जाएंगे। यूरोपियन यूनियन के अंदर ही आपको डिफॉल्ट ब्राउजर के लिए नए पॉपअप्स भी देखने मिल जाएंगे। ये सारी चीजें थी वो जो आपको नहीं देखने मिलने वाली। अब वो चीजें बताता हूँ जो आपको देखने मिलने वाली है। पॉडकास्ट एप्लीकेशन का अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो पॉडकास्ट के अंदर अब जो भी कलर का पॉडकास्ट का एल्बम आर्ट रहेगा वो कलर का इस विजेट के अंदर आपको पॉडकास्ट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दिखाते रहेगा और वो कलर का विजेट जो है बन जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप प्ले करते हैं पॉडकास्ट को तो आपका विजेट जो है वो उसी कलर का हो जाएगा जिस कलर का उसका एल्बम आर्ट था। और अगर आप सर्च करते हैं पॉडकास्ट को तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ पॉडकास्ट, तो यहाँ पे देख सकते हैं जो पॉडकास्ट मैं लास्ट प्ले कर रहा था वो यहाँ पे मुझे सर्च के अंदर दिखा भी रहा है। बुक्स एप्लीकेशन का अगर आप इस्तेमाल करते हैं, बुक्स रीडिंग करते हैं अपने iPhone पे, तो यहाँ पे आपको एक नया काउंटर देखने मिलेगा कि आपका बुक रीडिंग गोल जो है वो डेली का कितना है। आप उसको जो है चेंज भी कर सकते हैं, कस्टमाइज कर सकते हैं। और यहाँ पे जैसे फाइव मिनट गोल है तो आप इसको बढ़ा सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं गोल को अपने मुताबिक। और यहाँ पे अगर आपको रोज दस मिनट बुक रीडिंग करना है, दस मिनट के हिसाब से रख लीजिए। और यहाँ पे जितने बुक्स या जितनी देर आप बुक रीड करेंगे ये ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाएगा कि इतनी देर आपने बुक रीड की। जिन लोगों को हैबिट फॉर्म करना है बुक रीडिंग के लिए उनके लिए काफी अच्छी चीज है। सेटिंग्स के अंदर आप जाएंगे अगर प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी के अंदर और यहाँ पे आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको देखने मिलेगा एक नया icon pass keys access for web browser के लिए। तो यहाँ पे ये एक छोटी सी चेंज एप्पल ने किया है। अब नए कुछ वॉलपेपर्स भी एप्पल ने यहाँ पे ऐड किया है। तो यहाँ पे ऐड न्यू वॉलपेपर में हम जाते हैं और यहाँ पे जब आप प्राइड में जाएंगे, ये L G B T Q plus community वाला प्राइड है और इसके अंदर इन्होंने कुछ नए वॉलपेपर जो है वो ऐड किए हैं। अब ये जो नए वॉलपेपर है ये देख सकते हैं नियॉन ग्लो वाले, इसको एक को हम अप्लाई करके आपको मैं बताता हूँ कि इसके अंदर क्या चेंज आया है। सेट एज वॉलपेपर पेयर कर देता हूँ इसको। अब जब यहाँ पे हम स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि वॉलपेपर जो है एवरी टाइम कुछ नया चेंज लेके आएगा, हर बार जो है अलग यहाँ पे ये चीज़ दिखाएगा। दूसरे वॉलपेपर में भी ये होगा तो अच्छा लगेगा। प्राइड वाला वॉलपेपर मैं तो सेट नहीं करता, बाकी आपको यहाँ पे मैं इसके बारे में इन्फॉर्मेशन तो पूरी दूंगा ही। स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन के लिए भी एक नया चेंज यहाँ पे आया है कि सिक्योरिटी डिले जो है रिक्वायर्ड नहीं रहेगा अगर आपने जस्ट उसको टर्न ऑफ किया है तो। आपने टर्न ऑफ किया है फिर ऑन किया फिर ऑफ किया है तो सिक्योरिटी डिले जो है उसके लिए रिक्वायर्ड नहीं रहेगा। फाइंड my के अंदर एक नया चेंज आया है। अब ये चेंज जो है काफी अच्छा चेंज है और आगे जाके काफी बेहतर इंप्लीमेंटेशन इसका होगा। इसके अंदर क्या होने वाला है कि आपका कोई डिवाइस है वो अगर आप रिपेयरिंग को देते हो तो आप उसको रिपेयर मोड में डाल सकते हो। कैसे रिपेयर मोड में डाल सकते हो? तो यहाँ पे आपको स्लाइड करना है, यहाँ पे डिलीट का बटन दबाना है और यहाँ पे लिखा है कि can not remove iPhone, prepare this device for repair. मतलब इसका जो फाइंड my है इसको ऑफ करने की आपको जरूरत नहीं। इस तरीके से आप इसको रिपेयर मोड में डाल सकते हो। उसके बाद रिपेयरिंग में दे सकते हो। रिपेयरिंग में जब आप अपने iPhone को देते हो तो उस टाइम पे आपको फाइंड my of करने के लिए वो बोलते हैं और उसके बाद कभी चोरी हो जाता है तो आप ढूंढेंगे कैसे अपने डिवाइस को। तो यहाँ पे कंटिन्यू करके आप अपने iPhone को रिपेयर मोड में डाल के उसको सर्विसिंग के लिए दे सकते हैं या रिपेयर के लिए दे सकते हो। अब यहाँ पे थर्ड पार्टी जो ट्रैकर्स है उनके लिए भी ट्रैकिंग डिटेक्शन आ गया है। क्रॉस प्लेटफॉर्म ट्रैकिंग डिटेक्शन रहेगा और आपके सारे लिंक डिवाइसेस जो है उन पे ही आपको बता देगा। मतलब एयरपॉड्स के बारे में तो बताता ही था, कि किसी ने आपकी गाड़ी में एयरपॉड्स रख दिया है तो आपके iPhone पे वो अलर्ट आ ही जाता था, लेकिन अब थर्ड पार्टी ट्रैकर्स जो है उनका भी अलर्ट आपके iPhone पे आ जाएगा, तो आप सिक्योर रह सकते हैं। और इसी के साथ दोस्तों यूएस वगैरह में जहाँ पे iPhone के अंदर सिम कार्ड नहीं लगता बिल्कुल भी, अपने यहाँ तो एक सिम कार्ड लगता है, तो वहाँ पे एक नया यूनिवर्सल लिंक एप्पल ने डेवलप किया है जिसकी मदद से जो डेवलपर्स है और कैरियर्स है वो आसानी से ई सिम सेटअप करवा सकते हैं और माइग्रेशन में भी जो है हेल्प कर सकते हैं वहाँ के यूजर्स की। अब यहाँ पे काफी सारे Bug Fixes भी है iOS 17.5 में, वो मैं आपको फटाफट से बता देता हूँ। आपका मेल एप्लीकेशन जो है उसको ओपन करने के बाद, इसको ओपन नहीं करा क्योंकि सारी ईमेल्स वगैरह मुझे ब्लर करना पड़ता है, वो ओपन करने के बाद यहाँ पे एक प्रॉब्लम आता था कि ईमेल ऐप जो है वो बैनर नोटिफिकेशन नॉर्मली डिस्प्ले नहीं कर पाता था, तो ये प्रॉब्लम एप्पल ने यहाँ पे सॉल्व किया इस अपडेट में। इस अपडेट के अंदर अगर आप जेरूसलम लिखते हैं तो यहाँ पे आपको कोई भी कंट्री का फ्लैग वगैरह नजर नहीं आएगा। पहले यहाँ पे पैलेस्टाइन का फ्लैग आता था, तो इसको एप्पल ने यहाँ से हटा दिया है क्योंकि उसको लफड़े में पड़ना ही नहीं है। Lock screen wallpaper normally add नहीं कर पाते थे लोग, तो उसमें भी प्रॉब्लम आ रही थी, ग्लिच आ रहा था, अटक जा रहा था, फोन स्टक हो जा रहा था, तो ये प्रॉब्लम ही एप्पल ने इसमें फिक्स किया है। अब iPadOS की बात करते हैं, iPadOS 17.5 जो है ये भी अराउंड 900 एमबी के आसपास का अपडेट आपको देखने मिलेगा, 800 से 900 एमबी के बीच का। इसमें भी वही चेंज है, इसके अलावा कोई चेंज है नहीं। और आईपैड्स के अंदर एप्पल जो है एक चेंज लाने वाला है जो नए आईपैड्स है उनके लिए, इस अपडेट के कोड के अंदर से हमको ये पता चला है। बाकी जो पुराने एग्जिस्टिंग आईपैड्स है उनमें ये चीज नहीं है कि Battery हेल्थ भी अब आईपैड की आप देख पाएंगे और Battery साइकिल काउंट भी आईपैड का आपको दिखाएगा एप्पल। इसके अलावा यहाँ पे आईपैड से रिलेटेड एक और चेंज है कि यहाँ पे आईपैड पे भी साइड लोडिंग अब आने वाली है यूरोपियन यूनियन के अंदर, आपको और मुझे कोई फायदा नहीं होने वाला इसका। WatchOS भी आपको नया देखने मिल रहा है इस अपडेट के साथ साथ, और ये है WatchOS 10.5, इसको मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिया है, स्क्रीनशॉट है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। और इसके अंदर भी आपको कुछ Bug Fixes है, कुछ नए फीचर्स है, और नए फीचर्स क्या है, प्राइड वॉलपेपर है जिसका वॉच फेस आपको देखने मिलने वाला है। इसके अलावा ज्यादा कुछ यहाँ पे फिक्सेस या ज्यादा कोई नए फीचर्स नहीं देखने मिलने वाले WatchOS के अंदर भी। अब storage और network के बारे में बात करें दोस्तों, यहाँ पे नया modem फर्मवेयर आया है तो network के अंदर कुछ चेंजेस जरूर आएंगे। वो क्या चेंजेस आएंगे मैं आपको इसी वीक के अंदर 3-4 दिन के अंदर जो है चेक करके बताऊंगा, क्योंकि अपडेट आने के बाद चेक करना जरूरी हो जाता है कि मतलब कैसा परफॉर्मेंस है, क्या है, और एक दिन में वो पता नहीं चलता। तो नया modem फर्मवेयर आया तो जरूर मैं आपको network चेक करके बताऊंगा। रही बात storage की, तो यहाँ पे मेरे लिए बहुत ज्यादा शॉकिंग था एक सौ अस्सी जीबी के आसपास या वन नाइंटी जीबी के आसपास जो अवेलेबल फ्री स्पेस का कम हो जाना, ये मेरे लिए बहुत ज्यादा शॉकिंग चीज थी। और फिर से एक बार मैं चेक कर लेता हूँ यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अवेलेबल फ्री स्पेस जो है बहुत ज्यादा कम हो चुका है। अब इतना कम क्यों हुआ और वापस आएगा या नहीं आएगा, ये जो है देखने वाली बात होगी। यहाँ पे मैं iPhone storage में भी लेके चलता हूँ आपको, और यहाँ पे भी हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे सिस्टम डेटा जो है ये यहाँ पे बहुत ज्यादा कुछ भी नहीं है, एकदम नॉर्मल सा नजर आ रहा है। फोर पॉइंट नाइन एट जीबी का ही है। तो ये जो है एक काफी अजीब सी चीज थी जो इसी फोन के अंदर जनरली मैं दो तीन अपडेट से देख रहा हूँ, मतलब पिछले वाले अपडेट में तो नहीं आता, लेकिन उसके पिछले के और पिछले के अपडेट में जो है ये चीज मैं देखने में दी थी। तो ये चीज जो है मैं कुछ दिन चेक करके जरूर आपको बताना चाहूंगा कि इतना जो है अवेलेबल फ्री स्पेस घटा तो घटा कैसे। अब Battery के बारे में बात करते हैं दोस्तों, तो Battery हेल्थ जो है मेरे फोन की नॉर्मल है, मैक्सिमम कैपेसिटी हंड्रेड परसेंट है। अपडेट की वजह से यहाँ पे Battery हेल्थ जो है वो गिरी नहीं है और साइकिल काउंट भी दो सौ बारह है मेरे फोन का। अब यहाँ पे ये जो मैंने आपको Battery हेल्थ के बारे में बताया ये अपनी जगह है, लेकिन Battery लाइफ जो है वो यहाँ पे बताना जो है नामुमकिन है क्योंकि अपडेट अभी आया। तो Battery लाइफ के बारे में मैं आपको जिसका रिव्यू बताऊंगा उसके अंदर बताऊंगा। अब परफॉर्मेंस जनरल ओवरऑल ठीक दिख रहा है अभी फिलहाल, लेकिन वही जो रिव्यू वीडियो होगा उसके अंदर आपको ज्यादा डिटेल बताऊंगा। लेकिन मैं आपको बता सकता हूँ यहाँ पे गीक बेंच के बेंचमार्क। तो यहाँ पे सीपीयू का स्कोर देख लेते हैं सबसे पहले। हिस्ट्री में चलते हैं, पिछले स्कोर था two nine four two seven two nine seven और आज का है two nine four three seven three eight nine. तो यहाँ पे ऑन द पॉजिटिव साइड ही गया है, तो कोई यहाँ पे टेंशन लेने वाली बात नहीं है। रही बात जीपीयू के स्कोर की, तो यहाँ पे इसकी भी हिस्ट्री देख लेते हैं हम। तो twenty seven thousand six twenty seven था और अभी है twenty seven thousand two seventy six. तो यहाँ पे भी कोई डिफरेंस नहीं है, थोड़ा सा कम हुआ है चार सौ पॉइंट, लेकिन चार सौ पॉइंट पांच सौ पॉइंट ऊपर नीचे जो है चलता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ट्वेंटी सेवन थाउजेंड की रेंज में जब तक है हमको यहाँ पे कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब सीधी सिंपल सी बात कर लेते हैं दोस्तों, कि आपको iOS 17.5 पे अपडेट करना चाहिए नहीं करना चाहिए। मैं तो आपको बोलूंगा अभी फिलहाल मत करो अपडेट। मेरा रिव्यू वीडियो देखने के बाद जो है आप लोग अपडेट कीजिए। ये जो अवेलेबल फ्री स्पेस का घटना है ये ग्लिच मुझे लग रहा है, क्योंकि मैंने अपने दूसरे फोन के अंदर 15 प्लस के अंदर इसके सारे बेटा वर्जन चलाए और इसमें मुझे कोई भी ऐसी दिक्कत नहीं आ रही है। तो ये ग्लिच है अगर, तो इसका अवेलेबल फ्री स्पेस जो है वापस आ जाएगा, लेकिन अगर ग्लिच नहीं है तो ये जरूर कोई कंसर्निंग चीज है। तो देखते हैं दोस्तों आगे क्या होता है। बाकी आपको Axis Flipkart Credit Card के बारे में जो बताया था मैंने, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में पहले कमेंट पिंड है। अगर आप फ्लिपकार्ट से शॉपिंग करना चाहते हैं फोन्स की, आईफोन्स की खासतौर पे, तो आपको काफी अच्छा उस पर डिस्काउंट मिल सकता है, तो जाके उसको चेकआउट जरूर करना। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद आएगा लाइक शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.